हमारी जो डिस्ट्रिक है हाँ उसका ना तो हम नाम बदलने देंगे, पूरी हर्याना में अगर आप कहीं भी देखेंगे, तो कहीं भी ऐसा नहीं है कि डिस्ट्रिक कहीं और है और उसका हेटकोर्टर कहीं है। आज हम महंदरगड में पहुंचे हैं और महंदरगड में जो मुद्दा चल रहा है वो आप जानते हैं जिले का जो नाम है वो बदलने की बार-बार बाते हो रहे हैं और सामने भी निकल के आ रहे हैं और उसी के चक्र में आज जिले के अंदर बंद किया गया था आज हमारे सा अभी मोजूद हैं पारूल राओ जो की कोथलकला गाउं से हैं और वार्ड नमबर पांथ से अब की बार ये भावी पारसक की परतियासी हैं इनसे हम बात कर लेते और इनसे हम जानने की कोशिस करेंगे कि आखिर महंदरगड के साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है मैं सबसे पहले तो इसके साथ बड़ा हो रहा है और अब टाइम है कि सरकार को ये समझना पड़ेगा कि हम इन चीजों में बदलावना है और हमारी जो डिस्ट्रिक है हम उसका ना तो हम नाम बदलना चाहेंगे ना बदलने बेंगे और ये जो आंदोलन हमारा बार असोसेशन ने चलाया है ये इसका समर्था में पूरी तरह से करेंगे क्योंकि इसमें हमारा ही फाइदा है हमारे ही इस्ट्रिक का विकास है आपने अगर देखा जाए तो हम देखेंगे कि पूरी हर्याना में अगर आप कहीं भी देखेंगे तो कहीं भी ऐसा नहीं है कि डिस्क्रिक कहीं और है और उसक अगर यहां पर हैड़कॉर्टर नहीं है नार्नॉल में हैं तो उनसे जो आम जनता है उसको क्या दिखते हैं यह तो बहुत ही मेजर दिक्कत है क्योंकि कैसे है उम्हां को बताती हूं देखिए अगर दिस्ट्रिक हमारे हम महिंदर को बोल जाते हैं सबसे पहले लोग जादा क में दिखताथ है कर दिस्ट्रिक महिंदर कड़ या नाडनॉल है और फिर हमारी जब हमारे पर हमारे जिदा हमारी यह सब कुछ्क नहीं है तो हमारे मुख्याले को हम वहां ले जाने से हमें सबसे बड़ी पर्शाहिए कि हमारे लोगों को बहुत दूर जाना पते है बहुत तो क्यों सब् keen the subject हाध को अगर होemu है संघ लगते हैं कि जो अए तो उन्होंने कहीं मेंज़गाड के साथ में भीदभाव किया क्योंकि आप जिलाबदलने का नाम की अगर बात करें तो और पीछे अगर हम देख पाएंगे कि ना तो रोल के नाम पर यहां पर कुछ है या फिर अगर और फैसिलिटीज की अगर बात कर लीगा तो वो भी नहीं है यह बात आप सही कहा रहे हैं क्योंकि अगर आप बाकी डिस्ट्रिक्स को देखें तो उसमें बहुत प्रोग्रेस अगर नहीं सुनती है तो आगे का कोई प्लैन है यह तो बार आसोसेशन जिस तरह का भी जैसा भी जो भी डिस्शन लेगी आगे के लिए क्योंकि हमें तो अपनी मां पूरी कराणी है तो जब तक यह बार आसोसेशन का जो भी जैसा प्यसलिफर है डाएगा हम उसमान पा समथ्ष्ण डेते रहेंगे क्योंकि हमारी बहुत कोई बहुत बड़ी चीज मांग रहे हैं, तो सरकार से हम बिल्कुल अपनी हग की बात कर रहे हैं, और होना भी चाहिए है, यह नहीं डिस्टिक है तो नहीं है है, बहुत जरूरी ही है, लोगों के लिए बहुत असान काम हो जाएगा, तो मुझे लगता है कि हम पूरा इसने स में में काकरिक सवाल, जो नारनोल है, वहाँ पे सारे हेड़कॉर्टर्स हैं आज के दिन, लेकिन क्या आप इस पक्स में हैं कि नारनोल को एक अलग से डिस्टिक बना दिया जाए और महेंदरगड को बना दिया जाए जी वो तो देखिए, सरकार पे डिपेंड है, हाँ, औ मुझे लोगों के लिए असानी हो जाएगी, तो मुझे लगदा है कि ठीक है, दो दिस्टिक बना सकते हैं, बहुत एजी है, कोई जादा मेरे को लगता नहीं सरकार को इतना प्रेशर आना चाहिए और असान भी हो जाएगा, आप डिवाइड कर देजिए, थोड़ा कुछ दोना जगह को डिस्टिक बना सकते हैं, अदर चाहे तो सकार, पाकी मेरा तो सारा यही है, फोकस हमारा यही है कि हमारे डिस्टिक में ही सब कुछ हो है, विकास क्यों कि इसी चीज से होगा, हम आगे इसी चीज से बढ़ेगे, आप देखेंगे कि अगर जैसे मुख्याले उ आप इसको हमारी सुनवाई पीजिया और इसकर अक्शन दीजिया और इसको हमारे मुख्याले को हमारे कुछ में ही रहने की इसी चीज से पूर जोगों से भी यही रिक्वेस्ट करती हूँ महिलाओं से बाकी सब लोगों से कि आप बढ़ चड़ कर इसमें हमारा साथ दे औ यहां पर लगातार जो महंदरगड है उसके साथ भेदभाव होता है लेकिन अब आगे ये लोग जाग चुके हैं और आगे ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि मैम ने बताए कि आगे महिलाएं भी निकल के सामने आ रहा है और वो भी चाहती हैं कि महंदरगड के साथ इस तरीका का जो भेदभाव हो है वो ना हो बार एसोशेशन एक बार फिर से सामने आज की है और वो धरने अंदोलन सभी कुछ करने के लिए तयार है और यहां के जितने भी लोग हैं वो उनका साथ दे रहें समर्थन दे रहें साथ इन्हों ने यह भी कहा कि अगर नारनोल को अलग से डिस्टिक बना दिया जाए तो भी उनको कोई प्रोब्लम नहीं है मैं अपने सहीज मनोज के साथ अमितमन स्टेक नूज है